हलो फ्रेंक्स, आज मैं आपको यमी पनीर की सबसी, फटड़त कैसे आप बना सकते हैं, वो बताने वाली हूं, तो इसके लिए आप एक अरिमिर्च लीजए, और तीखा पसंद है तो आप एक से जादा हरी मिर्च भी यहाँ पर ले सकते हैं, लाने एक हरी मिर्च यहाँ पर सकते हैं और इसकी ग्रेवी मैंने फ्रेंट्स नहीं बनाई है मैं छोटे पीसिस में इसे कट कर रही हूँ और उसे एक अलग ही टेक्ट्चर आता है जब वो प्यास के छोटे चोटे पीसिस में जाते हैं तो कुछ स्वीटनेस वाला टेस्ट भी आता है और तब तक मैंने यहां पर अपना घी डाला है गी में मैं पनीर फ्राइब कर रही हूँ और आप चाहें तो ऑईल का यूज भी कर सकते हैं लेकिन घी से टेस्ट अच्छा जाल लेंगे और यूसमें घी बचेगा इसमें हम अपना जो मसाला है वो इसको फ्राइब करेंगे तो तो मैं हमने आधा चमla जीरा लिया है दो लॉंगली है दो सथी और तीन इलाइच़ी ली है डाल चीनी लिया है बड़ा लॉंगली तेश पताल यह आल्मुस्ट अब ग कर ठाकर Maan है तो बहुत ही जल्दी बहुत ही इसलि भन जाएकि दमाटर के बाद हमेशन ताकि टमाटर बहुत जल्दी से प्राई हो जाते हैं उसके बाद तो ये देखिए अल्मोस्ट रीडी हो चुका है मसाले डालेंगे हल्दी मैंने लिया आधा चमच और धनिया पाउडर एक चमच यहां पर लीजिए और उसके बाद मेश्ट पाउडर डालें थोड़ा सा गरम आधा है इसको अच्छेसे मिक्स करेंगे जब ये मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें थोड़ा साब भूलने के बाद इसमें पानी डालेंगे एक कटोली इसमें बादि अपर बैंग इसमें और शबर आधा 선िवा बॉन गरेंगे और बहुत जात आधा आर प्को आपानी हो यह और देखिये आपके सबसी रेडी हो गई है